हलो दोस्तों नमस्कार स्वागत है आप सभी लोगों का स्टड़ी आईक्यू पर स्टड़ी आईक्यू के साथ आप लोग जुड़ चुके हैं मैं शुबम सर्धालिया एक और विशेप एक और टॉपिक पर बात करने के लिए आ चुका हूँ आप चाहें तो इंस्टाग्राम, फेस्बूक याँ टेलीग्राम के माध्यम से मेरे साथ करेक्ट कर सकते हैं कोई भी आपका डाउट है कोई आपकी क्वेरी है आप मुझसे यहाँ पर पूछ सकते हैं जिस विशेपे हम बात करने वाले हैं उसका संबंद जो है वो बिहार रा प्रजाती है काले हिरन ब्लैक बग जिसको कहा जाता है उसको कंजर्व करने के लिए संरक्षित करने के लिए कारेकरम की शुरुवाद वो होने वाली है विस्तार से इसके बारे में हम लोग चो है वो यहाँ पर चर्चा करेंगे दोस्तों बिहार स्टेट एक्जाम के अगर इंजट ब्लैक बक्स इन बक्सर डिस्ट्रिक्ट अकॉर्डिंग टू स्टेट फॉरेस डिपार्टमेंट तो राज्य वन विभाग के अनुसार बिहार के बक्सर जिले में लुप्त प्राय प्रजाती काले हिरन के संरक्षन के लिए एक अभियान शुरू करने की योजना ज जो है वो बनाया जाएगा जहां पर इन काले हिरनों को ला करके रखा जाएगा तो ये जो है ये पूरा का पूरा क्रक्स ऑफ दे स्टोरी है तो बारा एकर में एक रेस्क्यू सेंटर जो है वो बनाया जाएगा काला हिरन आप जानते हैं आपने बहुत बार इसके लिए सु हो रहा है hundreds of black bug locally known as काला हिरन और क्रिशना मिर्ग काला हिरन या क्रिशन मिर्ग जिसको कहा जाता है वो बकसर और उसके आस पास के जंगलों में खुले आम घूमते हैं सिरफ बकसर ही नहीं भोजपुर कैमोर जिला यहां पर आम तोर पर स्वतंतर रूप से घूमते हुए यह का Population of the species is threatened by wild animals and poaching तो जंगली जानवरों से इनकी अबादी को खत्रा है साथ ही साथ poaching यानि के अवैद शिकार से अब काले हिरन के बारे में तो आपने सुना ही होगा ओ आप सभी जानते हैं तो काले हिरन को खत्रा है के लोग आते हैं गोली चला करके काले हिरन को माल डालते ह तो ये पूरे के पूरे खत्रे जो है ये काले हिरन के ओपन है सबसे जादा खत्रा इसको जंगली जानवरों से है और अवैज रूप से शिकार का खत्रा जो है ब्लैक बग जो है injured during wild encounters and poaching attempts will be brought to the rescue center for the treatment प्रोजेक्ट का जो उदेशे है वो यह होगा कि बकसर जिले में 12 एकर का एक rescue center बचाव केंदर जो है वो बनाये जा रहा है इस बचाव केंदर में उन सभी काले हिरनों को लाया जाएगा जो कि यहां तो किसी जंगली जानवर के हमले में खायल हुए है यहां फिर अवैद रूप से उनको शिकार उनका होने वाला था उसमें वो बच गए है तो उनको इलाज के लिए rescue के लिए इस केंदर में लाया जाएगा इस rescue center को बनाने की योजना जो है वो रहने वाली है ताकि काला हिरन black buck को बचाया जा सके अब देखें अगर हम तो बिहार के अंदर ये है बकसर जिला तो बिहार के बकसर जिले में जो है यह rescue center बनने वाला है ब गंगा नदी के आसपास का जंगलों का इलाका है वहां पर इनकी प्रजाती जो है वो काफी जादा मात्रा में पाई जाती है इस वज़ा से यहां पर इस सेंटर जो है वो बनाया जा रहा है ता नेचुरल हैबिटेट ऑफ दी ब्लैक बॉक्स आर रेगुलरली थ्रेक्टेंड बाई दे डिस्ट्रक्टिफ फ्लड्स इन गंगा एंड सोन रिवर तो दो खत्रे जो है वो इनको मैंने आपको बताए एक खत्रा है जंगली जानवरों से दूसरा खत्रा है शिकारियों से लेकिन उसके अलावा भी इन काले हिरनों को निरंतर खत्रा बना रहता है क्यूं क् प्राकृतिक आवास है जहां पर नेचुरल हैबिटेट में रहते हैं उन इलाकों को खत्रा जो है वो रहता है बाड से तो अल्मोस्ट हर साल गंगा या सोन नदी में बाड आने की वज़ा से इनके घर जो है जहां ये रहते हैं जो इनका प्राकृतिक आवास है वो बाड मे बहज आता है और ultimately जब इनका घर नहीं रहेगा तो इनके sustenance की इनके रहने की समस्या जो है वो आएगी तो तीन खत्रे मैंने आपको बता दिये पहला खत्रा जंगली जानवरों से दूसरा खत्रा शिकारियों से और तीसरा खत्रा जो है वो गंगा और सोन नदी में आने वाली बाड़ से तो होता क्या है दा एंटलॉप सर्वाइव और वेजिटेशन मेंली ग्रास और फिल्ड्स कलिवेटिट बाई फार्मर्स मुख्य रूप में ये म्रिग जो है ये हिरन जो है ये वनस्पती की वेजिटेशन के ऊपर सर्वाइव करती है और इनको जो विजिटेशन है वो कहाँ से मिलती है इन इलाकों के आसपास के खेतों में किसानों ने अपनी फसल उगाई होती है और ये जो फसल है इस फसल को खा करके, इस फसल पे चर करके ये अपना गुजारा जो है, वो करते हैं Local communities are friendly to them सबसे अच्छी बात क्या है कि ये जो आसपास के इलाके हैं, वहां के जो स्थानिय समुदाए हैं वो उनके लिए friendly है and never attempt to hurt them from damaging these standing crops due to religious beliefs ये काले हिरन जो है, ये मरीक जो है, ये किसानों की फसल के उपर अपना फसल को जो है वो चारा समझ करके खाते हैं लेकिन फिर भी जो स्थानिय लोग है, स्थानिय समुदाए हैं, वो इनको हाट नहीं करते हैं एवन दो ही उनकी फसल को खराब कर रहे हैं, फिल भी वह इनको कुछ नहीं कहते, क्योंकि इनका एक belief है, एक धार्मिक मान्यता है कि इसको नुпрिषान जो है वो नहीं पहुंचाना है, तो इस वचा से ये जो एक धार्मिक belief है, वो इनकी help करते ह के इनको लोग जा करके local तो इस पीपल also protect them from hunters काले हिरन के बारे में आप सभी जानते है ब्लैक बग काला मरिक जिसको कहते हैं इसका scientific नेम जो है वो सर्वी कैपरा ईंटी बॉब सर्वी कैपरा इसका scientific नेम है इंडिय अंडिय ये जाता है इस चाहितust में इसकी प्रजाती जो है वो पाई जाती है इट हैस बिकम एक्स्टिंक्ट इन पाकिस्तान इन बंगलादेश पहले ये पाकिस्तान बंगलादेश भारत नेपाल इन सभी देशों में पाया जाता था लेकिन आज पाकिस्तान और बंगलादेश से इनकी प्रजाती जो है वो विलुप्त हो गई है विलुप्त होने का कारण जो है वो आपको मैंने बता चुका हूँ wild animal से खत्रा, शिकारियों से खत्रा, आज present scenario यह है कि कुछ छोटे छोटे जुंडों में यह पाए जाते हैं वो wildlife protection act 1972 1972 के endangered category में आता है hurting them is a criminal offense under the act and is punishable with a fine or imprisonment अबको 3 years अगर इसका शिकार कोई करता है इसको कोई मारता है तो या किसी फरकार का नुकसान इसको पहुँचाने की कोशिश करता है तो क्यूंकि यह endangered species है black bug की तो इसको जो है वो नुकसान पहुँचाने पे 3 साल तक का गैध हो सकती है या फिर एक heavy fine जो है वो नुकसान पहुँचाने वाले पे लगाया जा सकता है तो यह है पुरा का पुरा यह news article जहां पे काले हिरन की हम लोग बात कर रहे है तो बिहार के बकसर जिले में एक center बनाया जा रहा है जो कि rescue center होगा एक राहत के लिए इनको जो है जमान लीजिए कोई भी black bug जो है वो किसी प्रकार से injured हो जाता है तो उसके treatment के लिए उसके इलाज के लिए उस इलाज के अंदर में उस rescue center में इसको जो है वो लाया जाएगा यह है दोस्तों पुरा का पुरा news article जिसके विशे में हम लोग चलजा कर रहे हैं और अपनी preparation को हमारे साथ बहतर बनाये thank you very much दोस्तों all the best keep working hard बाई बाई टेक केर जैहिंद